हेलो, नमस्कार and welcome to Study Glows my dear friends. दोस्तों, आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कार के बारे में बात करने वाले हैं, right? This is a very very special car that you can see on your screen. ये कार जो है इसका नाम है Aurus Senat. ये रशिया की एक कंपनी है ऑरस, इसके द्वारा इसको बनाया जाता है। और दोस्तों, आज हम इस कार के बारे में इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि ये कार जो है ये रशिया के प्रेसिडेंट Vladimir Putin साहब ने नॉर्थ कोरिया के लीडर Kim Jong Un को गिफ्ट में दी है, राइट? इस कार के स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो बहुत ही पावरफुल इंजन है इसका, 4.4 लीटर V8 engine है। ये 598 हॉर्स पावर और 889 न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क जो है वो निकालता है। तो एज you can see के बहुत ही जबरदस्त इसके कॉन्फ़िगरेशंस हैं। और डियर फ्रेंड्स, इसमें 9 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन भी आता है। Now dear friends, ये जो कार है ना, इसकी खास बात यह है कि ये रशिया के Vladimir Putin जो प्रेसिडेंट हैं, तो उनकी ये प्रेसिडेंशियल कार है। तो एज वी ऑल नो कि जो प्रेसिडेंशियल कार होती है, प्राइम मिनिस्टर की जो कार होती है, वो सेफ्टी के लिए काफी ज्यादा फेमस रहती है। तो ये जो कार है इसमें आपको बुलेट प्रूफ ग्लासेस मिलते हैं, राइट? इसके साथ इसके नीचे आपको bomb resistant under body protection भी मिलता है। एंड इसके जो टायर्स हैं उसमें कोई पंचर नहीं होगा। जेम्स बॉन्ड की कार में जैसे गन्स और दूसरी चीजें होती है ना, वैसे ही इसमें इंटीग्रेटेड ऑफेंसिव वेपन्स भी हैं। और अगर कहीं पर बाहर किसी ने जहरीला गैस या फिर बॉम्ब भी ब्लास्ट कर दिया तो भी अंदर बैठे प्रेसिडेंट को कुछ नहीं होगा, क्योंकि इसमें सेल्फ कंटेन्ड ऑक्सीजन सप्लाई भी रहती है। सो डियर फ्रेंड्स, ये थी इस पर्टिकुलर कार के साथ जुड़ी हुई खास बातें। अब हम इस गिफ्ट को लेकर थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि Vladimir Putin साहब ने ये एक स्पेशल गिफ्ट जो है ये नॉर्थ कोरिया के लीडर Kim Jong Un साहब को दी है। बेसिकली हुआ ऐसा, लास्ट ईयर की बात है, सितंबर 2023 में जो Kim Jong Un साहब हैं वो रशिया की यात्रा पर गए थे, राइट? ईस्टर्न रशिया जो है वहां पर वो गए थे और उस समय पर वो इस कार में बैठे हैं। तो इस कार को लेकर, ये जो गिफ्ट है इसको लेकर दिमित्री पेस्कोव जो क्रेमलिन के स्पोक्समैन हैं, उन्होंने ये बताया कि जब नॉर्थ कोरिया के लीडर लास्ट ईयर रशिया की यात्रा पर आए थे तो पुतिन साहब के साथ इस कार में बैठकर वो अलग-अलग जगहों पर गए। उनको ये कार बहुत ही ज्यादा पसंद आई और ये जब चीज जो है वो पुतिन साहब को पता चली तो फिर रशिया एज ए देश ने ये तय किया कि ये कार जो है वो हमें हमारे मित्र को गिफ्ट करनी ही चाहिए। एंड दैट्स द रीजन कि ये कार जो है वो रशिया ने नॉर्थ कोरिया को गिफ्ट की है। इस चीज पर दिमित्री पेस्कोव ने यह बताया है कि नॉर्थ कोरिया जो है वो रशिया का एक पड़ोसी देश है, हमारा बहुत ही क्लोज नेबर है, ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया है। उन्होंने यह भी कहा कि रशिया का पूरा इंटेंशन है कि इस रिलेशनशिप को वो और ज्यादा डेवलप करें, right? As you can see on your dear friends on your screen, ये है चाइना, यहां पर आप रशिया देख सकते हैं। This is of course North Korea. North Korea जो है वो साउथ कोरिया के साथ एक लैंड बाउंड्री शेयर करता है। आप में से वे सारे स्टूडेंट्स जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए क्वेश्चन है, ये जो बॉर्डर है ना नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के बीच में, इसका एक खास नाम है, क्या है ये नाम? कमेंट सेक्शन में ये क्वेश्चन जो है इसका जवाब आपको प्रोवाइड करना है, राइट?
Now you can see कि नॉर्थ कोरिया जो है वो एक बहुत ही लंबी बॉर्डर जो है वो चाइना के साथ भी शेयर करता है। लैंड बाउंड्री की यहां पर बात हो रही है और यहां पर एक बहुत ही छोटा सा एक पॉइंट है, छोटा सा टुकड़ा है जहां पर नॉर्थ कोरिया और रशिया भी एक दूसरे के साथ लैंड बाउंड्री शेयर करते हैं। तो ये चीज जो है वो आपको ऑफकोर्स पता होनी चाहिए एंड दैट्स द रीजन कि वी यूज मैप, ताकि चीजें जो है वो और अच्छी तरीके से हम समझ सकें। तो ये थी इस गिफ्ट के साथ जुड़ी हुई बातें। नाउ डियर फ्रेंड्स, ये जो कार है, ये जो गिफ्ट है, इस चीज को लेकर ऑफ कोर्स कुछ ऐसे देश हैं जो बिल्कुल ही खुश नहीं होंगे। तो जियोपॉलिटिक्स की बात करें तो रशिया ने नॉर्थ कोरिया के साथ अपने रिलेशंस जो हैं उसको काफी ज्यादा मजबूत किया है और खास करके जब से यूक्रेन पर रशिया ने चढ़ाई की है, रशिया यूक्रेन युद्ध की शुरुआत हुई है, तब से रशिया ने बहुत ही स्ट्रेटेजिकली उन सारे देशों के साथ रिलेशंस को मजबूत किया है जो देश यूएसए को अपना दुश्मन मानते हैं। For example you have North Korea, Iran, Iran और रशिया के रिलेशंस काफी ज्यादा इंप्रूव हुए हैं, चाइना और रशिया के रिलेशंस जो है वो काफी ज्यादा इंप्रूव हुए हैं। ये सारी चीजों को लेकर यूएसए जो है वो डेफिनेटली बिल्कुल खुश नहीं है। यूएसए ने बार बार नॉर्थ कोरिया पर यह इल्जाम लगाया है कि नॉर्थ कोरिया आर्टिलरी शेल्स और मिसाइल्स जो हैं वो रशिया को प्रोवाइड कर रहा है और ये जो वेपन्स हैं इनका इस्तेमाल रशिया यूक्रेन के खिलाफ और वेस्टर्न वर्ल्ड के खिलाफ यूज किया कर रहा है। रशिया और नॉर्थ कोरिया ने लास्ट ईयर, दोस्तों डिप्लोमेटिक दुनिया जो है ना, कूटनीतिक जगत में जो शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है उनको मैग्नीफाइंग ग्लास से स्टडी किया जाता है, मतलब है कि बहुत ही बारीकी से इनको देखा जाता है। तो यहां पर अगर आप इस चीज को देखेंगे तो last year Russia and North Korea vowed to deepen military relations. देखिए एग्रीड शब्द भी यहां पर आ सकता था, लेकिन एग्रीड शब्द का इस्तेमाल नहीं हुआ है। यहां पर क्या हुआ है, vowed. Vow, you know vow, right? Vow का मतलब होता है कि आप एक प्रकार की शपथ लेते हैं। You know कई बार रिलीजियसली uh, कुछ ऐसी चीजें जो है वो तय की जाती है, it's a vow, isn't it? वो कहते हैं कि भाई जब तक लेट्स से कि मेरा ये कार्य संपूर्ण नहीं होगा तब तक मैं मिठाई जो है वो नहीं खाऊंगा। तो इस प्रकार के वचन, इस प्रकार की प्लेज या फिर वाव जो है वो रखी जाती है and it's a very very deep commitment. तो ऐसा ही डीप कमिटमेंट जो है वो रशिया और नॉर्थ कोरिया ने लास्ट ओवर लास्ट ईयर सॉरी तय किया था कि वो एक दूसरे के साथ अपने जो मिलिट्री रिलेशंस हैं उनको और ज्यादा डेवलप करेंगे। इस गिफ्ट को लेकर साउथ कोरिया डेफिनेटली खुश नहीं है। साउथ कोरिया का कहना यह है कि आप इस प्रकार की चीजें जब नॉर्थ कोरिया को प्रोवाइड करते हैं तो आप यूनाइटेड नेशंस के द्वारा, यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा जो सैंक्शंस लगाए गए हैं ना उनका वायोलेशन करते हैं। बेसिकली एक यूएनएससी रेजोल्यूशन है, तो इस रेजोल्यूशन के तहत यह तय किया गया है कि नॉर्थ कोरिया को किसी भी प्रकार के लग्जरी गुड्स, इसमें ऑटोमोबाइल्स यानी कि कार्स और ये सारी चीजें भी शामिल हैं, आप सप्लाई नहीं करेंगे। इस चीज को लेकर रशिया का एक बहुत ही टफ स्टैंड है, राइट। जैसे साउथ कोरिया ने ये स्टेटमेंट दिया, तो रशिया के जो फॉरेन मिनिस्ट्री स्पोक्स वुमेन हैं, जिनको आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, इनका नाम है मारिया ज़ैखोरोवा, उन्होंने ये कहा है कि वेस्टर्न वर्ल्ड जो है वो इस प्रकार के सैंक्शंस धड़ाधड़ लगा देता है। उनका इशारा जो है वो यूएसए की तरफ था। यूएसए बहुत सारे देशों के ऊपर इंडिपेंडेंटली सैंक्शंस लगाता है। तो ये सैंक्शंस जो है ना वेस्टर्न वर्ल्ड के, इसकी वजह से दुनिया के बहुत सारे क्षेत्रों में फूड की क्राइसिस हुई है, मेडिसिन की क्राइसिस हुई है, वैक्सीन की क्राइसिस हुई है। तो ये सारी चीजों पर आपको सोचना चाहिए। ये कार्स और हमारी गिफ्ट्स और इन सारी चीजों पर आपको उतना ज्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है। तो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिएक्शन जो है वो रशिया की फॉरेन मिनिस्ट्री ने दिया है। दोस्तों, जाने से पहले I would like to throw some light on the ties between Russia and North Korea. देखिए, ये रिलेशन जो है दोनों देशों के बीच में, ये लगभग आप समझ लीजिए आठ दशक पुराना है। 1948 में उस समय का जो सोवियत यूनियन था, जिसको हम यूएसएसआर के नाम से भी जानते हैं, तो यूएसएसआर ने नॉर्थ कोरिया को रिकॉग्नाइज किया। रिकॉग्नाइज का मतलब है एज ए कंट्री स्वीकृति दी। फिर नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के बीच में जब युद्ध की शुरुआत हुई, 1950s में इसकी शुरुआत हुई और 53 तक ये युद्ध चला। तो इसमें साउथ कोरिया जो है उसको यूएसए का सपोर्ट मिला, तो नॉर्थ कोरिया जो है उसको सोवियत यूनियन ने सपोर्ट किया, राइट, मिलिट्री एड और ये सारी चीजें जो है वो भी नॉर्थ कोरिया को सप्लाई की। तो तब से रिलेशंस जो है वो काफी अच्छे रहे हैं। 1991 में एज you all know क्या हुआ, यूएसएसआर जो है ये बिखर गया, और जब यूएसएसआर बिखर गया उसके बाद जो नया रशिया बना, तो रशिया और नॉर्थ कोरिया के रिलेशंस जो है वो उतने ज्यादा अच्छे नहीं रहे। लेकिन फिर 2000 में व्लादिमीर पुतिन साहब जो हैं वो रशिया के प्रेसिडेंट बनते हैं, और फिर उन्होंने नॉर्थ कोरिया के साथ अपने रिलेशंस जो हैं उसको रिवाइटलाइज करने की पूरी कोशिश की। बहुत सारे मिलिट्री कोऑपरेशन एग्रीमेंट्स भी किए गए। और रिसेंट ईयर्स की बात करें तो जैसे हमने देखा कि जब से यूक्रेन क्राइसिस की शुरुआत हुई है तब से नॉर्थ कोरिया और रशिया के रिलेशंस जो हैं वो काफी ज्यादा गहराई में पहुंचे हैं। और ये बायलैटरल रिलेशन जो है इसको लेकर यूएसए और यूएसए के कुछ मित्र देश जो हैं वो बहुत ज्यादा चिंतित हैं। यूएसए और वेस्टर्न वर्ल्ड का ये इल्जाम है, ये कहना है कि ये बायलैटरल रिलेशन जो है इसकी वजह से पूरे क्षेत्र में एक इंस्टेबिलिटी का माहौल जो है वो पैदा हुआ है, right. So that's basically everything in today's discussion dear friends. जाने से पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात डियर फ्रेंड्स, मैंने एक कोर्स डिजाइन किया है, इसका नाम है लिमिटलेस लीडरशिप। ये कोर्स Study Glows के मोबाइल ऐप पर अवेलेबल है। इस पर एक अच्छा डिस्काउंट भी चल रहा है। लीडरशिप एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्किल है। बहुत कम लोगों को इस चीज के बारे में पता रहता है कि लीडरशिप जो है इट्स नॉट समथिंग कि आप इसके साथ पैदा होते हैं। लीडरशिप एक ऐसी स्किल है जिनको हम डेवलप भी कर सकते हैं, और जैसे जैसे लीडरशिप की क्वालिटी हमारे अंदर डेवलप होती है, हमारे जीवन के चैलेंजेस को हम अच्छी तरीके से हैंडल कर पाते हैं, हमारा जो विजन है वो बड़ा हो जाता है, हमारा एटीट्यूड जो है वो पॉजिटिव हो जाता है, हमारे रिलेशंस काफी ज्यादा इंप्रूव हो जाते हैं। And when I say relations I mean to say professional as well as personal relation. तो ये सारी चीजें समझने के लिए कुछ ऐसे सिस्टम्स हैं जिनको आप फॉलो करेंगे तो आपके अंदर लीडरशिप की क्वालिटी जो है वो इंप्रूव भी होने लगेगी और प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट भी कर पाएंगे। ये सारी इंपॉर्टेंट चीजें आपको इस कोर्स में मिल जाएगी। If you want to check out productive reels, ऐसे रील्स जिससे आपको कुछ फायदा होगा, राइट, कुछ चीजें सीखने को मिलेगी, then do check out my Insta as well as FB, and do check out my YouTube channel Curiously Education. So that's everything from my side, dear friends. Thank you very much for your love and support. God bless you all. Jai Hind.